कोसी कला में टटलू बाजी का मामला सामने आया है जिसमें दो यवकों ने सोशल मीडिया के जरिये ललितपुर निवासी एक यवक को चेक्टर का जहांसा देखकर कोसी कला बलाया जिसके बाद दो लाकुर पे लेकर दोनट टटलू मौके से फुर हो गए सोशल मीडिया पर महगे सामान को सस्ते दामों पर बेचने का लालच देकर लोगों के साथ ठगी करने वाले शातिर कोसी कला में सक्रिये हैं पहले भी इस तरह की कई घटनाएं सामने आ चुकी हैं लेकिन पुलिस इन पर अंकुस लगाने में नाकाम साबित हो रही है ऐसा ही एक मामला फिर प्रिकास में आया जहां ललितपुर के रहने वाले अजीत अपने साथी को लेकर कोसी कला में टेक्टर लेने के लिए पहुँचे थे बताया जा रहा है कि पीड़त अजीत सिंग निवासी ललितपुर दस दिन पहले टेक्टर देखके भी गए थे अजीत सिंग अपने साथ दो लाग रुपे लेकर भी आया था बताया जा रहा है कि लुटेरों ने पीड़त के साथ चाय थी और उसे बातों में लेकर जहांसा देकर बाइक पर सवार होकर दोरों टटलू मौके से फरार हो गए घटना इस तल से टटलूों द्वारा पैसे लेकर भाग जाने के बाद ललित घबरा गया और घटना की जानकारी ततकाल इस्थानिय पुलिस को दी घटना इस तल पर पहुंची पुलिस ने पीड़तों और आसपास के लोगों से घटना की जानकारी की इस्थानिय लोगों ने बताया कि इस तरह के लोग इस इलाके में काफी पहले से सक्रिये हैं लेकिन पुलिस इन पर अंकुस नहीं लगा पा रही है ललितपुर के रहने वाले पीडित अजीस सिंग ने थाना कोशी कला में अग्या दो लोगों के खिलाब जहांसा देकर दो लाख रुपे लेकर भाग जाने की तहरीर दी पुलिस पीडित की त जानें सराहुल को पून पून तबास हुआ हमाने यह दो टकर की यह थे अच्छा तो फिर क्या हुआ है अपने इस चंड पर आया अपने इक पहुंशी स्पिद्नबूल के शां वाग दिया वाग दिया में पीछा क्या लेकर मुट्स एका बाग द्या लेकिन नमबर कोर्द नबर याद नहीं है अमने पिछा भी किया लेकिन है को झाल था पर oldest से चे पहले अब कभी आई कोशि कर ला है को जिसकलार ? जो लक्षे चुना था समझ आने लगा है जो भाविश्य बुना था नजर आने लगा है जी एले युनिवर्सिटी उच्छे लक्षों के दिश्चित प्राप्ति लक्षे चाहे जोब पाने का हो या जोब देने का